सभी दर्शकों को नमस्कार। दर्शकों, आज हम आपको एक बहुत ही बड़े स्वागत समारोह में लेकर के आए हैं। हमारे बीच में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित, जिनको अभी पिछले महीने ही महामहिम राष्ट्रपति जी द्वारा सम्मानित किया गया, सरिता मोर, बड़ौदा गांव की ये बेटी, जिनकी शादी खेड़ा खुर्द गांव दिल्ली के अंदर हुई है, जिन्होंने 2010 में पहली बार विदेश जा कर के जो एक शुरुआत की तिरंगे का मान बढ़ाने की, वो पिछले 12 साल में 27 बार विदेश में जा कर के जो तिरंगे का मान बढ़ाया है, सरिता मान हमारे बीच में है। हमारे दर्शकों को सरिता मान नमस्कार करो और अपने खिलाड़ी जीवन के बारे में बताओ।
सभी को मेरा नमस्कार। सबसे पहले मैं पूरे ग्रामवासियों का और क्षेत्रवासियों का धन्यवाद करना चाहूँगी जो कि इतना बड़ा समारोह आज किया है गांव ने और वो इतने अच्छे तरीके से और इतना मेरे मुझे मान सम्मान दिया है। मैं सभी का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगी और मैं गाँव वासियों को मतलब यही उम्मीद दिलाना चाहूँगी कि आगे भी मैं ऐसे ही देश के लिए और अपने गांव के लिए मेडल लेके आती रहूँ और ऐसे ही मैं मान सम्मान अपना पाती रहूँ।
कितनी बढ़िया बात सरिता ने हम सबको बताई है। देखो, बड़ा ही शानदार खिलाड़ी जीवन रहा है। अपने खिलाड़ी जीवन के बारे में भी एक बार आप बताएं, कब आपने कुश्ती की शुरुआत की और कहाँ से शुरुआत की और इस मुकाम तक जाने में आपको किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ा?
मेरी शुरुआत 2008-9 में मैंने कुश्ती स्टार्ट की थी और 2010 में मेरा पहला इंटरनेशनल टूर था सब जूनियर का। उसके बाद मैं 2010 से कंटिन्यू इंडिया टीम में रही हूँ, चाहे वो सब जूनियर की टीम है, जूनियर की है या सीनियर की टीम है। 2010 के बाद मैं कंटिन्यू टीम में हूँ और इस बीच में काफ़ी ऐसे पड़ाव आए हैं, दुख के भी आए हैं और अच्छे भी और बुरा भी टाइम दोनों ही आए हैं। 2011 में एक ऐसी मेरे साथ ट्रेजेडी हुई थी कि भाई, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी कि मैं एक किसान परिवार से बिलोंग करती हूँ। मेरे पिताजी खेती करते हैं और मैं, हम तीन भाई बहन हैं, तीनों भाई बहनों में मैं सबसे बड़ी हूँ। तो 2011 में मेरे को इंजरी हो गई थी शोल्डर में और वो एक ऐसी इंजरी हो गई थी कि उसमें वापसी करना बहुत ही मुश्किल था और डॉक्टर्स ने सभी ने बोल दिया था कि आपकी सर्जरी होगी। उस टाइम पे इतना घर परिवार का इतने फाइनेंशियली इतने मजबूत नहीं थे कि भाई सर्जरी करवा सके, क्योंकि उस टाइम में दो लाख रुपए में सर्जरी हुई थी मेरी। तो मैंने घर वालों को बोला कि आप मेरी, मेरा ऑपरेशन करवाओ, ये सब भगवान की दया से सब पूरा हो जाएगा। तो मेरे पिताजी ने मेरी सर्जरी करवाई और उसके बाद मैं 2013 में जूनियर नेशनल में फ़र्स्ट आई और वो भी मेरे लिए एक मोटिवेशन था, क्योंकि एक खिलाड़ी के लिए इंजरी से उभर के आना एक सबसे बड़ी बड़ा फेस होता है, क्योंकि नॉर्मल चोटें तो लगती रहती हैं, लेकिन एक सर्जरी के बाद वापसी करना बहुत ही बड़ा फेस था मेरे लिए। टेंशन भी रहती थी क्योंकि मैं तीनों भाई बहनों में बड़ी थी और उसके बाद 2013 के बाद मैं कंटिन्यू फिर चोट, थोड़ी बहुत चोट चलती रही, लेकिन मैं मेहनत करती रही और आगे बढ़ती रही। उसके बाद 2017 में मेरी शादी हो गई राहुल मान जी के साथ और वो भी एक बहुत ही अच्छे रेसलर हैं और उसके बाद उन, उन्हीं से मेरे को कोचिंग मिलती रही और कुलदीप सर जो रेलवे में हैं और वो एक मेरे कोच रहे हैं तो उनका भी बहुत ही सहयोग रहा है मेरी कुश्ती को आगे बढ़ाने में और रामफल मान सर और सभी का बहुत ही ज़्यादा योगदान रहा है मुझे आगे लेके जाने में।
भाई देखो, विपरीत परिस्थितियों में एक समय इस खिलाड़ी के जीवन में ऐसा आया कि खेल छोड़ने की नौबत तक आ गई थी, लेकिन इस खिलाड़ी ने हार नहीं मानी और जज्बा था कुछ कर दिखाने का। और आज महामहिम राष्ट्रपति जी द्वारा इनको जो सम्मान दिया गया, खेड़ा खुर्द गाँव दिल्ली के अंदर इनका जो सम्मान समारोह हुआ, वो बहुत ही एक शानदार उच्च कोटि का सम्मान समारोह। और आपने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कितने मेडल जीते हैं, एक बार उनका थोड़ा विस्तार से बताएँ।
2011 में सब जूनियर एशिया चैम्पियनशिप में मेरा ब्रॉन्ज मेडल है। उसके बाद 2015 13 में भी मेरा सब जूनियर एशिया चैम्पियनशिप में सिल्वर मेडल है और उसके बाद 2015 में जूनियर जूनियर एशिया चैम्पियनशिप में, सॉरी, जूनियर एशिया चैम्पियनशिप में मेरा सिल्वर मेडल है और रैंकिंग में काफ़ी मेडल हैं, गोल्ड भी है, ब्रॉन्ज भी है और 2017 में मेरा एशिया चैम्पियनशिप में सीनियर एशिया चैम्पियनशिप में सिल्वर मेडल है। 2020 और 21 में सीनियर एशिया चैम्पियनशिप में मेरा गोल्ड मेडल है और 2021 में जो ओस्लो में वर्ल्ड चैम्पियनशिप हुई थी उसमें मेरा ब्रॉन्ज मेडल है और 2022 में एशिया चैम्पियनशिप सीनियर में मेरा ब्रॉन्ज मेडल है।
देखो भाई, दुनिया की ओलंपिक को छोड़कर कोई ऐसी प्रतियोगिता नहीं, चाहे वो एशिया की बात हो, वर्ल्ड रैंकिंग की हो, वर्ल्ड चैंपियनशिप हो, सब जूनियर, जूनियर, सीनियर में बारंबार इस बेटी ने जाकर के तिरंगे का मान बढ़ाया और एक बहुत ही होनहार बेटी आगे आने वाले खिलाड़ी जीवन में क्या सपना है और किसको आप रोल मॉडल मानते हैं? आखिरी सवाल मेरा।
मेरा सपना है कि मैं 2024 पेरिस ओलंपिक से गोल्ड लेके आऊँ और मेरा रोल मॉडल सुशील कुमार, काफ़ी सुशील कुमार मेरा रोल मॉडल है क्योंकि जब से मैंने मतलब मेरे को ध्यान है जब से कि भाई जब से मैं सुशील पहलवान जी का नाम सुनती थी और वही उनकी वजह से ही कुश्ती काफ़ी ऊँचे स्तर तक गई है, तो उसके बाद ही सभी के मेडल आए हैं, चाहे वो वर्ल्ड का हो चाहे वो ओलंपिक्स का हो, तो मैं उनको अपना रोल मॉडल मानती हूँ।
भाई देखो, पेरिस ओलंपिक का सपना लेकर गई ये बेटी, अभी इन्होंने बगैर रुके बगैर थके बिल्कुल एकदम से एक जज्बा, एक जोश, एक जुनून। अर्जुन पुरस्कार मिलने के बाद खिलाड़ी कहीं ना कहीं संतुष्ट हो जाता, लेकिन इस बेटी ने जो आगे टारगेट सेट किया है वो पेरिस ओलंपिक 2024 और सुशील कुमार वर्ल्ड चैंपियन दो बार के ओलंपिक मेडलिस्ट हिंदुस्तान के एकमात्र पहलवान जिन्होंने देश के लिए ओलंपिक में दो मेडल जीत करके जो तिरंगे का मान बढ़ाया, उसको अपना आदर्श मानती है। उनके पति परमेश्वर राहुल मान जी, जो 21 बार हिंदुस्तान का प्रतिनिधित्व नहीं कर चुके, तीन बार कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप का सिल्वर मेडल और गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। 21 बार हवाई जहाज़ में बैठ के देश के लिए खेलना कोई छोटी अचीवमेंट नहीं है। ये भी इस प्रकार के खिलाड़ी थे कि अर्जुन पुरस्कार इनको अगर थोड़ा सा भाग्य ने साथ दिया तो बहुत पहले मिल जाना था। लेकिन ये राहुल मान हमारे दर्शकों को नमस्कार करो और आज इस खुशी के मौके पर राहुल भाई को कैसा लग रहा है?
नमस्कार, मैं राहुल मान, अंतर्राष्ट्रीय पहलवान। और जैसा कि पहलवान पहलवान जी ने बताया कि ये अर्जुन अवार्ड बहुत पहले मिल जाना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। मैं तो बस यही बोलूँगा, जो भाग्य में मेरे में नहीं लिखा था वो सरिता के थ्रू मिल गया। और जो यहाँ पे सबने हमारे कोच साहब राम फलमान और कुलदीप जी, इन सब का बहुत सहयोग, इनकी वजह से और पूरे क्षेत्रवासी गाँव वासी, इन सब की वजह से हम यहाँ इस बदौलत पहुँचे हैं। इनके सपोर्ट के बिना हम कहीं नहीं पहुँच पाते और ये ऐसा ही अपना प्यार और आशीर्वाद बना के रखे ताकि हम देश प्रदेश के लिए और मेडल जीते और फिर दोबारा से मान सम्मान पाएँ। धन्यवाद।
राहुल भाई बहुत बढ़िया बात की है, देखो कितनी शालीनता के साथ सभी का धन्यवाद किया है। राहुल मान से मेरा आखिरी सवाल, राहुल भाई आप हिंदुस्तान के सीनियर, जूनियर, सब जूनियर, ऐसी कोई आपने टीम नहीं हिंदुस्तान की जिसको बारंबार रिप्रेजेंट ना किया हो, और उस समय के आपके जो समकालीन पहलवान है Yogeshwar Dutt ओलंपिक मेडलिस्ट, उनका भी बिल्कुल एक ही वजन था आपका और उनका, और आज ये जो सरिता को अर्जुन अवार्ड मिला है, वो जो कमेटी थी, वो जो ज्यूरी थी, उसमें Yogeshwar Dutt का भी उसमें एक अहम स्थान था। तो उसमें भाई Yogeshwar Dutt का कितना इसमें, वैसे तो डिजर्व करती थी, वहाँ तक नाम गया तो वैसे नहीं जाता किसी का, क्योंकि वर्ल्ड के कई मेडल थे, एशिया चैंपियनशिप का बार बार गोल्ड जीत चुकी थी, तो डिजर्व करती थी। लेकिन फिर भी कोई चीज़ कुश्ती में मान लो ज़्यादा लोगों को ना देकर, और वहाँ भी एक थोड़ा सा आपके मन में कुछ था पहलवान Yogeshwar Dutt के बारे में एक बार बताएं आप।
बिल्कुल, देखिए जैसा कि पहलवान जी ने बताया कि वो मेरे वेट में थे और मेरी उनके साथ कई बार कुश्ती भी हुई है, लेकिन मैट पे तो ओपोनेंट वो हैं, बाहर निकल के वो मुझे बिल्कुल छोटे भाई की तरह ट्रीट करते थे। और दूसरी बात रही वो कमेटी में थे, उसके बारे में मैं एक बात बताना चाहूँगा, डिज़र्व तो सरिता पिछली बार भी करती थी और पिछली बार नंबर वन थी, लेकिन तब भी नहीं मिला। तो अब की बार जब योगेश्वर जी कमेटी में आए पहलवान जी, तो मैं उनके पास गया, स्पेशली गया कि पहलवान जी पिछली बार पहले नंबर पे थी, अब की बार तीसरे नंबर पे है, लेकिन आप हो तो मैंने कोई टेंशन नहीं। और उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा कि बेटा तू चिंता मत कर, आ, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे और ये डिज़र्व करती है। और ये मैं जो कमेटी में वो थे तो सारा श्रेय उनको मैं योगेश्वर पहलवान जी को देना चाहूँगा कि उन्होंने मेरा वहाँ जाने का मान सम्मान रखा और उन्होंने यहाँ पे भी आने का वादा किया था, लेकिन वो मीटिंग में कहीं व्यस्त थे, वो नहीं आ पाए। तो उन्होंने बोला है कि शाम को या कल वो घर पे आएंगे, तो उनका तहे दिल से स्वागत है।
भाई राहुल मान ने बहुत बड़ी बात बोली। Yogeshwar Dutt पहलवान जी हिंदुस्तानी कुश्ती का साथी, वो नाम जो किसी परिचय का मोहताज नहीं, जो अर्जुन अवार्ड ये जितने भी अवार्ड दिए गए उस कमेटी में थे, लेकिन ये उनके प्रतिद्वंदी जरूर थे, लेकिन देखो वो एक चीज़ मैट तक सीमित है। ये कुश्ती का परिवार है और Yogeshwar Dutt पहलवान जितना बड़ा पहलवान, उसकी इंसानियत, कुश्ती के खेल की बात नहीं करूँगा मैं, हर खेल की अगर मैं बात करूँ तो वो जब खिलाड़ियों की एक जितने भी हिंदुस्तान के तगड़े खिलाड़ी रहे, जो किसी भी गेम की बात हो, जब इंसानियत की बात आई तो ना केवल अगली कतार में बल्कि सबसे अलग खड़े दिखाई देंगे। उन्होंने इंसानियत का यहाँ भी उन्होंने परिचय दिया है। तो सरिता मोर का हक ना मारा जाए उस बात की बिल्कुल निःशुल्क निस निष्भाव से उन्होंने जो रक्षा की वो Yogeshwar Dutt पहलवान जी उसके लिए बधाई के पात्र हैं। अब हम आपको परिचित करवा रहे हैं हिंदुस्तानी कुश्ती का वो गुरु रामफल मान जी, द्रोणाचार्य अवार्डी, जो किसी परिचय का मोहताज नहीं है। पांच ओलंपिक में जो मेडल आए हैं, Yogeshwar Dutt, सुशील कुमार, बजरंग पूनिया, रवि दहिया, उन पांचों मेडलों मेडलिस्टों को तैयार करने में इस भाई ने अपना पूरा जीवन लगाया। द्रोणाचार्य अवार्डी रामफल मान जी इसी गांव से, खेड़ा खुर्द गांव से, जहां ये स्वागत समारोह आज आयोजित किया गया। रामफल मान जी को मैं नमस्कार कहूंगा और सर आज इस स्वागत समारोह में और सरिता की इस उपलब्धि पर आप क्या कहना चाहोगे?
सबसे पहले तो मैं सभी दर्शक भाइयों को नमस्कार बोलता हूं। और अभी जैसा कि आपने क्वेश्चन किया है कि सरिता की उपलब्धि पर, जैसे सरिता ने बताया कि मेरे को चोट लग गई थी और ऐसी चोट लग गई थी जो जिससे उभरना बहुत मुश्किल था, लेकिन मैं कहता हूं बेटा ये एक भगवान परीक्षा लेता है और आप उस परीक्षा में पास हुए और आपने हिम्मत नहीं हारी। और हमारी एक कहावत है हमारे बुजुर्गों की, हिम्मत का राम हिमाती होता है, तो आपने हिम्मत नहीं छोड़ी और आप अपने मुकाम पर पहुँचे। और आज यहाँ गांव में, खेड़ा खुर्द गांव में जो एक स्वागत हुआ है, ये एक ऐतिहासिक स्वागत हुआ है। इसके लिए मैं सभी गांव वालों का भी और आस पड़ोस के जितने हमारे गांव वाले हैं, हमारे आस पड़ोस के गांव हैं, उनका भी एक तहे दिल से धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इतनी भारी संख्या में आकर के और यहाँ पे सरिता को एक रुपए के पैसों के साथ इनको सम्मान दिया है। खाली माला से नहीं, मैं तो कहूँगा एक धन की भी वर्षा इसके ऊपर की है। गवर्नमेंट ने तो चलो इसको अर्जुन अवार्ड दे दिया है, जिसका Yogeshwar Dutt का बहुत बड़ा हाथ है इसको अर्जुन अवार्ड दिलवाने में, लेकिन गांव और गवांड ने भी कसर नहीं छोड़ी है। और अर्जुन अवार्ड तो सरकार ने दिया, लेकिन धन की वर्षा भी गांव और गवांड ने इसके ऊपर की है। तो इसके लिए मैं सभी गांव वालों का और अपने गवांड का धन्यवाद करता हूँ।
बहुत <coughs> बढ़िया बात रामफल मान जी ने की है। देखो भाई, ये नाम किसी परिचय का मोहताज इसलिए 2011 में गुरु का जो सबसे बड़ा सम्मान होता महामहिम राष्ट्रपति जी द्वारा रामफल मान जी को राष्ट्रपति भवन में दे करके जो सम्मानित किया गया, वो बिल्कुल डिजर्व करते थे। पूरा जीवन देश की कुश्ती को समर्पित रहा है। छत्रसाल स्टेडियम अगर मैं लड़कों की बात करूं तो आधुनिक भारत में पांच मेडल कुश्ती में लड़कों ने प्राप्त किए और पांचों इनके शिष्य रहे हैं। तो मैं रामफल मान जी से जानना चाहूँगा कि आज देश की कुश्ती जिस मुकाम पर है और द्रोणाचार्य अवार्ड मिलने के बाद भी सर आप संतुष्ट नहीं हैं, Yogeshwar Dutt की एकेडमी में आप हिंदुस्तानी कुश्ती का भविष्य तराश रहे हैं, तो आगे क्या सपना लेकर के आप आगे बढ़ रहे हैं और 2024 में हिंदुस्तान के पहलवानों का क्या दावा बनता है?
देखिए जी, मुझे द्रोणाचार्य भी मिला है और पहलवानों को, मेरे पहलवानों को पद्मश्री और पद्म विभूषण और अर्जुन अवार्ड भी मिले हैं, लेकिन मैं संतुष्ट जब होऊंगा जब ओलंपिक में गोल्ड मेडल मिलेगा, उसके बाद मैं संतुष्ट होऊंगा। जब तक मैं ऐसे लगा रहूँगा। मैं 2014 में रिटायर हो गया था, लेकिन रिटायर होने के बाद भी मुझे रेस्ट करने की वो नहीं है और मैं तो रेस्ट तभी लूँगा जब भारत को एक स्वर्ण पदक ओलंपिक में दिलवाऊंगा।
भाई बहुत बड़ी सोच के साथ ये व्यक्ति आज 60 साल की उम्र को क्रॉस कर चुका है, लेकिन इसका जोश, जज्बा और उत्साह, भाई देखो इसने कुश्ती की दर्शकों वो सेवा की है कि जब छत्रसाल स्टेडियम में ये पहलवानी करवाता था तो कई कई महीने तक अपने बच्चों को संभालने भी नहीं गया। कुश्ती के प्रति इसका जुनून, आज देश की कुश्ती जिस मुकाम पर खड़ी है उसमें रामफल मान जी का योगदान अतुलनीय है। और जब कभी भी हिंदुस्तानी कुश्ती का इतिहास लिखा जाएगा, रामफल मान जी द्रोणाचार्य अवार्डी का ना केवल उसमें नाम बहुत आदरपूर्वक लिया जाएगा, बल्कि इनके नाम के बगैर वो इतिहास अधूरा ही रह जाएगा। रामफल मान जी ने ओलंपिक के गोल्ड मेडल के सपने के साथ बिल्कुल आगे बढ़ रहे हैं और बेस्ट ऑफ लक 2024 के लिए। दो दो हज़ार चौबीस में कोच साहब आप कुश्ती के एक ज्ञाता के रूप में बताएं कि हिंदुस्तान के पहलवानों से क्या उम्मीद कर रहे हैं, कितने मेडल हमारे आ सकते हैं?
देखो, अभी तक ओलंपिक में लड़कों के ही मेडल आए हैं, लेकिन अब फिलहाल आज के स्वागत को देखते हुए और आज के सरिता के उत्साह को देखते हुए मैं उम्मीद करता हूं कि सरिता भी 2024 में मेडल लेकर आएगी ओलंपिक का। और लड़कों के बारे में मेरा, मेरी उम्मीद है कम से कम दो या तीन गोल्ड मेडल ज़रूर आने चाहिए और ये मैं आने नहीं चाहिए, मैं तो उम्मीद करता हूं कि ये आएंगे।
आ, तीन मेडलों के लिए उम्मीद किए हुए हैं कोच साहब, और इसी इसी के साथ मैं आपको परिचित करवा रहा हूँ हिंदुस्तानी कुश्ती का एक और बहुत बड़ा नाम, ओलंपियन कुलदीप मलिक जी, ध्यानचंद अवार्डी, लंबे समय तक हिंदुस्तान की लड़कियों की टीम के ना केवल आप चीफ कोच रहे बल्कि सरिता मान आज जिस मुकाम पर उसमें कोच साहब कुलदीप जी का बहुत बड़ा योगदान है। और जब पूरा हिंदुस्तान रियो ओलंपिक की मैं बात करूं, सुबह उठ करके परमात्मा से प्रार्थना करता था कि हे मालिक, हे दाता, हमारे हिंदुस्तान का नाम भी पदक तालिका में आ जाए। तेरह चौदह दिन हो चुके थे दर्शकों, सवा सौ करोड़ लोगों के देश का नाम पदक तालिका में नहीं था। उस कमी को पूरा करने में जिस आदमी का बहुत बड़ा योगदान था, कुलदीप मलिक जी, ओलंपियन ध्यानचंद अवार्डी, क्योंकि साक्षी मलिक जो मेडल लेकर के आई उसमें बिल्कुल बहुत ही बड़ा योगदान कुलदीप मलिक जी का था। कुलदीप मलिक जी, पहले तुम्हारे दर्शकों को नमस्कार करो जी, और आप रेलवे में अधिकारी दो महीने बाद रिटायर भी हो रहे हैं और कुश्ती की एकेडमी आपने अपने पैसे लगा करके बना ली है, ये कुश्ती का जुनून है। तो ये सारी बातें एक बार बताएं जी आप।
सभी को मेरा नमस्कार। और यहाँ आज जितने भी मेहमान आए हैं और जो सरिता को आशीर्वाद देने के लिए तमाम गांव और गवांड आसपास के गांव से लोग एकत्र होकर के सरिता को आशीर्वाद दिया है, उनका सबका मैं तहे दिल से कुश्ती जगत की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसे बच्चों का हौसला बढ़ाते रहें और ये बच्चे आपके हमेशा ओलंपिक के अंदर मेडल लाके आपके चरणों में रखेंगे और आप इनको प्यार और मोहब्बत ऐसे ही करते रहिए, इनको आशीर्वाद देते रहिए।
कुलदीप कोच साहब, जो साक्षी मेडल लेकर के आई थी रियो में, उस मेडल के बारे में बताएं, क्योंकि उस समय केवल दो मेडल, एक पहले शुरुआत साक्षी ने की थी, उसके बाद बैडमिंटन में पीवी संधू ने हिंदुस्तान की लाज बताई थी। तो उस समय आप टीम के साथ थे, क्या साक्षी मलिक ने जो मेडल जीता उन लम्हों को एक बार ताज़ा करके हमें बताएं जी, क्या किस प्रकार का वहाँ वातावरण था?
वहाँ की मैं जब साक्षी मलिक ने जो मेडल जीता है तो मैंने अभी लड़कियों का जो मुख्य प्रशिक्षक के रूप में 2011 में ज्वाइन किया था, तो किसी कारणवश मैं 2012 में नहीं रह पाया। 2013 से फिर कंटिन्यू मैं महिला कुश्ती के टीम मुख्य टीम के प्रशिक्षक रहा। और ये तेरह से ये दिमाग में बैठा था कि भाई सोलह का जो ओलंपिक आना है उसके अंदर हंड्रेड परसेंट हमारी मेडल की महिलाओं की तरफ से भी भागीदारी होनी चाहिए उसमें, क्योंकि पहले ओलंपिक में तो पार्टिसिपेशन था एक लड़की का, उसके बाद मेडल की बहुत बड़ी उम्मीद करके वो मेहनत शुरू करी मैंने कैंप के अंदर, क्योंकि साल के अंदर दस बार दस ग्यारह महीने कंटिन्यू कैंप ही रहता था लखनऊ के अंदर। तो उस मेहनत का जो रंग था वो भगवान ने हमें मेहनत का जो फल था वो दिया। और आपकी बेटी, हमारी बेटी साक्षी मलिक ने ओलंपिक के अंदर ब्रॉन्ज मेडल हासिल करके तमाम महिलाओं को कुश्ती के अंदर प्रोत्साहन किया और तमाम जो महिलाएँ आज के दिन देख रहे हैं, आप इतनी लड़कियाँ कुश्ती के अंदर आई हैं तो वो जो ओलंपिक के अंदर मेडल था उसको देखते हुए बहुत बड़ा प्रोत्साहन मिला बच्चों को। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो बच्चे हैं, ये 2024 के अंदर भी लड़कियों की और भी ज़्यादा एक मेडल की बजाय ये चार चार या पाँच पाँच मेडल लड़कियों के ओलंपिक के अंदर आएँगे। और मैं बच्चों को फिर बहुत बहुत आशीर्वाद देता हूँ और प्यार देता हूँ कि भाई ऐसे बच्चे लगे रहें और मेहनत करते रहें अपनी। जो भी हमारे से बच्चों के प्रति मदद होगी, हम वो पूरी करेंगे। और मैं आपको बता दूँ कि जब मैंने 2013 के अंदर कुश्ती का जो लखनऊ के अंदर चार्ज लिया था तो उसमें लड़कियों का कहीं दूर दूर तक भी कोई रोज़गार नहीं था। सिर्फ़ दो तीन लड़कियाँ हरियाणा पुलिस में थी तो तमाम बयालीस लड़कियाँ थी। तो मैंने ये प्रण किया कि भाई ये जो लड़कियाँ हैं, इनका रोज़गार भी होना चाहिए। मैंने रेलवे के अधिकारियों का भी मैं धन्यवाद करूँगा कि हमने उस, उन्होंने मेरी बात सुनी और उन्होंने लड़कियों की कुश्ती रेलवे के अंदर खड़ी करके और जो बाद में ओलंपिक का मेडल साक्षी का आया, वो बहुत बड़ा योगदान था क्योंकि रेलवे ने जो लड़कियों को नौकरी देने का काम किया, उसको भी देखते हुए नए बच्चों में प्रोत्साहन मिला कि रेलवे के अंदर भी लड़कियों की कुश्ती की टीम बन गई है। आप कुश्ती करो और आपको नौकरी भी मिलेगी, मान सम्मान भी मिलेगा और देश का भी नाम होगा, माँ बाप का भी नाम होगा।
कई साल तक कुलदीप कोच साहब ने न केवल हिंदुस्तान की टीम के चीफ कोच के रूप में देश की कुश्ती की सेवा की, बल्कि रेलवे में एक अधिकारी के पद पर कार्यरत हैं, स्पोर्ट्स ऑफिसर के रूप में। इन्होंने जो लड़कियों के लिए रास्ते खोले वो काबिल तारीफ है। कुलदीप कोच साहब, आखिरी सवाल मेरा आज, सरिता मान का जो खिलाड़ी जीवन है वो आपने काफ़ी करीब से देखा है, इंडिया कैंप में आपके साथ लंबे समय तक वो रही हैं, तो आगे ओलंपिक का एक केवल मेडल बकाया है जो इसने नहीं जीता है, तो आगे इसका क्या दावा बनता है और इसके टैलेंट के बारे में हमें बताएं एक बार।
मैं आपके माध्यम से भी और हिंदुस्तानी कुश्ती के माध्यम से भी सरिता को डायरेक्ट भी और इनडायरेक्ट भी ये बताना चाहूँगा कि बेटा आप अगर खुश खुल के कुश्ती लड़ोगे, बिल्कुल जैसे एक आम प्रैक्टिस के तौर पे आप कुश्ती लड़ोगे, निडर होके कुश्ती लड़ोगे, तो आप ज़रूर अवश्य इस 2024 के अंदर ओलंपिक के अंदर मेडल दोगे। और इस बच्चे की देखो कोचिंग तो हमने पूरी क्लास को दिया कर, लेकिन कई बच्चियाँ जो बड़े स्तर पर ले मेडल लेके आई हैं, वो क्या जैसे प्रैक्टिस ख़त्म करी तो ये डा ये पूछती थी मेरे से, सर यहाँ से उस कुश्ती में फलाने देश की लड़की ये करती है तो इसका क्या करना चाहिए, मेरे को यहाँ से प्रॉब्लम है तो क्या करना चाहिए। ये इसी तरह इस लगन से मेरा कहने का भाव है कि सरिता जैसी लगन सब लड़कियों में होनी चाहिए और कि जितने भी बड़े स्तर पर लड़कियाँ पहुँची उनमें ये लगन है। और मैं उम्मीद करता हूँ आगे भी ये इतने ही इंटरेस्ट से कुश्तियाँ करेंगी और अपने कोच साहब से, अपने गुरुजन से जो भी जहाँ पे भी मेहनत कर रही है, जहाँ पे भी उनकी लगता है भाई मेरे को यहाँ पे कुश्ती में कमी है, उसको कमी को पूछ के उसको ठीक करें, उसका अभ्यास करें और वो दिन दूर नहीं है आपका ओलंपिक के अंदर हंड्रेड परसेंट मेडल आएगा। आप जितनी मेहनत, हमारे हिंदुस्तान जितनी मेहनत, ये सरिता जितनी मेहनत, ये जो दूसरी लड़कियाँ सरिता के साथ जो कैंप में है या दूसरे जगह भी मेहनत करती हैं, इतनी मेहनत शायद ही वर्ल्ड में कोई ऐसी देश होगा कि इन बच्चों जितनी मेहनत वो करते हों। मैं फिर ये बताना चाहूँगा, मेहनत सही दिशा की मेहनत, जो कुश्ती को आगे ले जाए उस दिशा की मेहनत, वो मेहनत करो बेटा और भगवान आपका मेडल ज़रूर देगा।
धन्यवाद कुलदीप कोच साहब, बहुत बड़ी बात बताई और लड़की हुई कुश्ती की जो तकदीर बदली, जो तस्वीर बदली है, उसमें इस व्यक्ति का बहुत बड़ा योगदान है। आखिरी सवाल मेरा द्रोणाचार्य अवार्डी रामफल मान जी से। रामफल मान जी, उन्नीस सौ अट्ठासी में महाबली सतपाल पहलवान जी ने एक कुश्ती का सेंटर छत्रसाल स्टेडियम में बनाया था और उसमें आप उसी समय से महाबली सतपाल पहलवान जी के मार्गदर्शन में उनसे कंधे से कंधा मिला करके आज देश की कुश्ती जिस मुकाम पर है, उसमें छत्रसाल स्टेडियम का बहुत बड़ा योगदान, क्योंकि पाँच के पाँच लड़कों के मेडल उसी स्टेडियम से आए हैं, क्योंकि कुश्ती की अगर मैं शुरुआत वहीं से और ख़त्म वहीं कह दूँ तो कोई बड़ी बड़ी बात नहीं होगी। क्या आपने शुरू में रामफल जी सोचा था कि हम इतना बड़ा टारगेट लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, ये मैं जो मेडल आए इनके बारे में एक बार बताएँ जी।
टारगेट हमारा शुरू से ही ऊँचा था, हमारा छो, छोटा टारगेट कभी रहा ही नहीं। हमने अखाड़ा ही इसलिए शुरू किया था कि हमारे देश के बहुत बड़े बड़े खलीफा और बहुत बड़े बड़े कोचेज इस चीज़ में लगे हुए हैं कि भी हमारा ओलंपिक में मेडल आए, ले, लेकिन ओलंपिक में मेडल नहीं आ पा रहा था। तो हमारा सपना ही यही था कि भी हम ओलंपिक में मेडल लाएँगे और अपने देश का नाम रोशन करेंगे। और जहाँ तक सतपाल जी का और मेरा एक सहयोग था कि हम दोनों कंधे से कंधा मिला करके इस काम में लगे थे और उसमें परमात्मा ने हमें रिजल्ट दिया और हम कामयाब हुए और इतना बड़ा वृक्ष वो बना कि मैं कहता हूँ कि उस, उसकी सीमा ही नहीं है। और आज भी मैं सोचता हूँ कि अगर उस वृक्ष को संभाला जाए, क्योंकि अब उसमें थोड़ा है मुझे पता लगा है कि थोड़ा विघ्न हो गया है, लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर उस पेड़ को आज भी अच्छी तरह से संभाला जाए तो वो वहाँ से और भी रिजल्ट मिल सकते हैं। और हिंदुस्तान में अब तो हमारे देश में ख़ास तौर पर हरियाणा में इतने सेंटर खुल गए हैं कुश्ती के कि अब तो कुश्ती में और भी देश आगे बढ़ेगा।
कुश्ती के ये दो महान गुरु जिनका कोई सानी नहीं है और इस स्वागत समारोह का समापन हो चुका है। कुश्ती के अनेक चैंपियन खिलाड़ी बजरंग पूनिया, Yogeshwar Dutt और महाबली सतपाल पहलवान जी ने आकर के सरिता को आशीर्वाद दिया। गाँव ने जो स्वागत किया सरिता भाई, आपको आज कैसा लगा, कितनी खुशी हुई?
बहुत ही अच्छा लगा। ऐसा ही स्वागत मेरा 2017 में हुआ था और उससे भी ज़्यादा मतलब ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा मतलब उम्मीद नहीं थी मुझे इतनी, जितना गाँव ने मुझे इतना मान सम्मान दिया। गांव-गांव ने नहीं बल्कि पूरे क्षेत्रवासियों ने इतना सम्मान दिया। बहुत ही ज़्यादा एक खुशी है मुझे इस बात की और मुझे बस गांव और क्षेत्रवासी ऐसे ही सम्मान देते रहे और मैं ऐसे ही मेडल लेके आती रहूँ अपने देश के लिए, अपने गांव के लिए। जी, thank you.
अच्छा, जो लड़कियां आपको देख रही है, सुन रही हैं, जो इस कुश्ती खेल में आना चाहती है, उनके लिए को आप क्या कहना चाहोगे?
मैं उनको बताना चाहूँगी कि अगर आप कुश्ती कर रहे हो या कोई भी गेम है तो सबसे पहले तो अपने माता पिता का, अपना अपने गुरुजनों का सम्मान करें और सबसे पहले एक जो बात करें डिसिप्लिन की, जो भी खिलाड़ी डिसिप्लिन में रह करके और दिल दिल से मेहनत करेगा उसको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। जो भी मेहनत करता वो बस डेडिकेशन के साथ और एक लगन के साथ और एक मान सम्मान के साथ करते रहें और सक्सेस ज़रूर मिलेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी अर्जुना अवार्डी सरिता मान जी और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।